निर्भर करता है। कई बार दो से तीन दिन तक यह खत्म हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है जब ये एक हफ़्ते तक भी रहता है। कई लड़कियों को कम ब्लीडिंग होती है और कई लड़कियों को ज़्यादा। पीरियड जब समय पर नहीं आते तो यह शरीर की कमज़ोरी के कारण या तनाव के कारण हो सकता है। शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, खून की कमी, हार्मोन्स असंतुलन और थायराइड, यह सभी पीरियड्स पर असर डालते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ पीरियड्स जल्दी लाने के उपाय के बारे में। उपाय नंबर वन, दिन में एक बार छाछ का सेवन करें। उपाय नंबर टू, चुकंदर गाजर का रस फायदेमंद होता है। उपाय नंबर थ्री, प्याज के सूप के साथ गुड़ मिलाकर पिए। उपाय नंबर चार, करेले के जूस में चीनी मिलाकर पीने से काफ़ी फ़ायदा होता है और यह शरीर को स्वस्थ भी बनाए रखता है। उपाय नंबर पाँच, अगर आपका पीरियड्स रुका हुआ हो तो केले की छाल का रस सुबह खाली पेट लेने से रुका हुआ पीरियड्स भी आ जाता है। इसके अलावा आप हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन कर सकते हैं। अंडे उबाल कर खा सकते हैं। बादाम खाएँ, इसमें फाइबर होता है। सोया मिल्क पोषक तत्व युक्त आहार है, इसका सेवन ज़रूर करें। तो यह थे दोस्तों पीरियड्स जल्दी लाने के उपाय। अब हम आपको बताएँगे पीरियड्स रोकने के उपाय। अनार के छिलकों को पीसकर रख ले, जिस समय पीरियड्स अधिक आ रहे हों तब इस चूर्ण का सेवन करें, आपको लाभ ज़रूर होगा। उपाय नंबर दो, दे, देसी शक्कर व पिसा धनिया, इसमें घी मिलाकर इसका सेवन करने से पीरियड्स के दौरान अधिक ब्लीडिंग रुक जाती है। चावल के पानी के साथ पिसा धनिया का सेवन करने से पीरियड्स के समय हो रही ब्लीडिंग कम हो जाती है। तो यह थे फ्रेंड्स पीरियड्स रोकने के उपाय। आज हमने आपको बताया कि कैसे पीरियड्स को जल्दी लाया व रोका जा सकता है, इसके उपाय। ऐसी ही और वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।